सब्सक्राइब नाओ एंड प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट हलो फ्रेंड्स गूड इवनिंग आप सब का स्वाकत है हमारे बारगे फैमिनी ब्लोग में कैसे आप सब आशा करते होंगे आप सब अच्छे होंगे हम भी यह मस्त हैं गाइज गाइज हमारे आप अच्छा सुबह से मम्य जी ने फिरमाइश किया कि कुछ अच्छा सा कर्म गरम बना ले इसलिए मैं बनाओंगी अपर काफी टाइम बाद है जहां तक कियादा है मेरे को मैंने साल मर हो गया तब बनाए थे अपर दिए नहोंने वाला था मेरे को तब बनाए थे मैंने आछ कि मम पर बनाऊंगे गर्मगर्म भाइब अ और आज मैं आप से शरा कर गृश्चरी करती हैं । यहां ले ली है मैंने सुजी और अब मिस में डालूंगी में देही अब इसको अच्छे से में डालेंगे आप में डालते रहेंगे तो अब हुड़ा पानी सुजी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है अब मैं रखूं इसको दस मिनट के लिए रेस्ट पर यहां कर लितियू में तड़का रेडी ओई हमारा गरम भी हो चुका है और अब मैं डालूंगी इसमें गैस को बंद करके थोड़ा जीरा और राइड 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 पर बलके डालेगा यहां मैंने हरी मिर्च और प्याज अट्माटर काट के रखनें इसके इलावा आप गाजर शिबला मिर्च और सब्जी भी डाल सकते हैं तड़का भी हमारा रेडी हो चुका है इसमें आप कड़ी बत्ता भी डाल सकते हैं सुजी हमारी रेडी हो चुकी है अब मैं डालोंगे इसमें थोड़ा मिठा सोड़ा इससे हमारे अप्पे फुलो फुलो बनेंगे मिठे सोड़े को अच्छे से मिला लेते हैं अब मैंने डाल दिया है इसमें तड़का और जो सबजे काटके रेडी की है वो डाल लेते हूं और प्याज इनको अच्छे से मिला लेते हैं अब हम डालेगे इसमें लाल मिठ और डालूंगे नमक अब मैंने को अच्छे से मिला लेते हूं अब के लिए मैंने बैंट डा दिया है हमारा बैं गर्म हो चुक है अब मैं डाल रही हूं इसमें और थोड़ थोड़ा हमें डालों इसमें थोड़ी राई बैंना हम नहीं हमारे त्यसे कर्म हो चुक है यह अब मैं डाल लूँ इसमें त्यार गिया हुआ बैटर इसको अच्छे से उपर तक बरना है अगर तो डाल लेंगे तो यह हमारे अच्छे से गोल-गोल फूले-फूले नहीं बनेंगे सारे सांचों में मैंने बैटर डाल दिया है वह मारे यह उनको मैं ढखके रखती हूं तील मिनेट पर यह रैडी हो जाएंगे यहां बन रही है हमारे चाई दिवयन के वापकर ड्यूटी दिया चुक्या है हमारे फूल के बन के रैडी हो चुक्या है हाफ और अब मैंने को अच्छे से आ रही है अब मैंने को सेखूंगी दूसरी तरफ से बन के रैडी हो चुक्या है है एक साइड से सारे सारे बनके रैडीए सो जखते हां अब मैंने इनको पल्टती है दूसरी साइड से भी तीन मिनिट पे बनके रड़ी हो चुकेंगे अब मैं इनको डख देती हूं यह पक्के हमारे रड़ी होचे है अब मैं इकाल रही हो इनको प्लेट में कर्मा गर्म हमारे पिबन के रड़ी हो चुके है अब मैं कर्मा गर्म हमारे पिबन के रड़ी हो चुके है अब में है गर्मा गर्म जाए तो फ्रेंड्स आज मैंने आप से शेयर करी अपिबनाने की रेस्पी और गाईज आप कमेंट्स में जरूर बताना कि किस-किस को अप्पे खाना पसंद है सो गाईज आज के ब्लॉग को करते हैं यही खतम अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट ब्लॉग में और गाईज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना तब तक के लिए नमस्कार बाई गाईज